आपको जानकर हैरानी होगी कि एक लड़की ऐसी भी है जो जन्म से लेकर आज तक पारलेजी बिस्किट ही खाती आ रही है करनाटका की रहने वाली 18 साल की रामावा ने बच्पन से पारलेजी बिस्किट के अलावा किसी और खाने को हाथ तक नहीं लगाया मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक जन्म के बाद रामावा को मा का दूद नहीं बलकि गाय के दूद में पारलेजी बिस्किट मिक्स करकर खिलाया गया तब से लेकर अब भी वह सिर्फ पारलेजी ही खाती है वह पारलेजी के अलावा किसी और ब्रांड को पसंद नहीं कर दिये रामावा एक दिन में 6-7 पैकेट पारलेजी खा जाती है अगर इसे पारलेजी के अलावा कुछ और भी देंगे तो वह साप मना कर दिती है वो बताती है कि उसे पारले जी का स्वात बहुत अच्छा लगता है पारले जी बिस्किट मेरे लिए सब कुछ है मुझे नहीं पता कि अगर कंपनी ने बिस्किट का उत्पादन बंद कर दिया तो वो कैसे जीएगी माता पिता इस बात से प्रेशान है रमावा के माता पिता एक मजदूर है और उनके लिए इतने बिस्किट खरीद पाना मुस्किल हो रहा है पैसे की तंगी की विज़े से वो बेटी का इलाज भी नहीं कर पा रहे है इस कारण रमावा के माता पिता प्रेशान है कि बेटी की साधी के बाद क्या होगा